कोरोना महामारी से परेशान हो चुकी दुनिया के तमाम देश इसका वैक्सीन बनाने में जुटे हुए हैं, लेकिन किसी को भी अभी तक इसमें सफलता हाथ नहीं लगी है। लेकिन अब हाल ही में भारतीय आयुर्वेदिक कंपनी पतंजलि ने कोरोना की दवा खोज निकाली है। ये दवा पतंजलि research इंस्टीट्यूट और national institute of medical science Jaipur ने मिलकर बनाई है। कंपनी का दावा है कि कोरोनिल का क्लिनिकल कंट्रोल ट्रायल अंतिम दौर में है। फिलहाल इसका प्रोडक्शन हरिद्वार की दिव्य फार्मेसी और पतंजलि आयुर्वेद लिमिटेड कर रही हैं। कोरोनिल नामक इस दवाई को आज लॉन्च किया गया। पतंजलि आयुर्वेदिक संस्थान ने आज हरिद्वार में दिव्य Coronil Tablet को लॉन्च किया और योग गुरु बाबा रामदेव और पतंजलि के सीईओ बालकृष्ण ने इस दवा के क्लिनिकल ट्रायल के नतीजों के सभी को रूबरू करवाया। इस दवा कोरोनिल को बनाने में गिलोय, अश्वगंधा, तुलसी, श्वसारी रस और अणु तेल का मिश्रण उपयोग किया गया है। आइए आपको बताते हैं कि पतंजलि की दवा किस तरीके से काम करती है। अश्वगंधा से कोविड 19 के रिसेप्टर बाइंडिंग डोमेन यानी कि आरबीडी को शरीर के एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम एसीई से नहीं मिलने देता, यानी कि कोरोना इंसानी शरीर की स्वस्थ कोशिकाओं में घुस नहीं पाता। वहीं गिलोय कोरोना संक्रमण को रोकता है। तुलसी कोविड 19 के आरएनए पर अटैक करती है और उसे मल्टीप्लाई होने से रोकती है। ये टैबलेट मंगलवार से मार्केट में उपलब्ध हो जाएगी। इस दवा को एक दिन में दो बार लिया जा सकता है। इस दवा के साथ ही पतंजलि एक और टैबलेट देगी जिसका नाम श्वसारी वटी है। ये टैबलेट गाढ़ी बलगम को बढ़ने से रोकता है और बने हुए बलगम को खत्म कर फेफड़े में सूजन आने से रोकता है। पतंजलि की दवा मार्केट में तो आ गई है, लेकिन अब ये देखना होगा कि इस दवा को सरकार की तरफ से कोरोना के इलाज में मंजूरी दी जाती है या नहीं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.